हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? बच्चों, आज हम करेंगे क्लास फिफ्थ का टेंथ चैप्टर चैप्टर नेम Ek Din Ki Badshahat. तो बच्चों, शुरू करते हैं। आरिफ, सलीम, चलो फ़ौरन सो जाओ। फ़ौरन मीन्स जल्दी। अम्मी की आवाज़ ऐन उस वक्त आती थी जब वह दोस्तों के साथ बैठे कव्वाली गा रहे होते थे, जहाँ फिर सुबह बड़े मज़े से आइसक्रीम खाने के सपने देख रहे होते कि आपा झिंझोड़ कर जगा देती। बच्चों, आपा जो है वो बहन को कहते हैं, सिस्टर को कहते हैं। जल्दी उठो, स्कूल का वक्त हो गया है। बच्चों, इस कहानी में क्या है कि आरिफ और सलीम नाम के दो लड़के हैं और वो बोलते हैं कि जब वो अपने दोस्तों के साथ बैठकर कव्वाली गा रहे होते तो उसी वक्त उनकी अम्मी की आवाज़ आती कि जाओ, उठो, सो जाओ। और कब आती आवाज़? जब वो सुबह बड़े आराम से सपने देख रहे होते, सपने में देखते क्या है कि वो आइसक्रीम खा रही हैं और उनकी जो बहन है आपा उसको झंझोड़ कर उठा देती है कि उठो, स्कूल का टाइम हो गया है। दोनों की मुसीबत में जान थी, हर वक्त पाबंदी, हर वक्त तकरार, अपनी मर्जी से चू भी नहीं कर सकते थे। कभी आरिफ को गाने का मूड आता तो भाईजान डांटते, चुप होता है या नहीं, हर वक्त मेढक की तरह ट्रेन जाता है। तो बच्चों, इसमें क्या है कि जो दोनों लड़के हैं उनको हर वक्त उनके ऊपर पाबंदी है, उनको हर वक्त मीन्स की रोका जाता है, कोई काम करने के लिए टोका जाता है, वो अपनी मर्जी से कुछ भी नहीं कर सकते थे। जो आरिफ नाम का लड़का है वो कहता है कि अगर उसका गाने का मूड होता तो उसके भाईजान मीन्स कि उनका जो ब्रदर था वो उसको डांटता कि अब तू चुप कर जा, कैसे मेढक की तरह टर्न टर्न करे जा रहा है। जैसे आपने देखा कभी बारिशों में मेढक जो होते हैं, फ्रॉग्स, वो कैसे आवाज़ें निकालते हैं लगातार टर्न टर्न की, है ना। तो वैसे ही आरिफ के भाई भी उसको कहते हैं कि तू मेढक की तरह टर्न नहीं कर और चुप हो जा। बाहर जाओ तो अम्मी पूछती बाहर क्यों आए, अंदर रहते तो दादी चिल्लाती हाय मेरा दिमाग फटा जा रहा है शोर के मारे, अरे रजिया जरा इन बच्चों को बाहर हाँक दो। हाँक मीन्स आवाज़, जैसे बच्चे ना होए मुर्गी के चूचे हो गए। तो वो कहते हैं कि अगर हम बाहर जाते हैं तो अम्मी कहती है कि बाहर क्यों आ गए हो, अगर अंदर जाते हैं तो दादी चिल्लाती है कि जे शोर कर रहे हैं और मेरा दिमाग फटा जा रहा है। तो वो दादी, तो जो दादी है वो रजिया मीन्स उनकी मम्मी को कहती है कि इनको अंदर आवाज़ लो, जैसे कि बच्चे ना हों वो कोई चूचे हों। दोनों घंटों बैठकर इन पाबंदियों से बचने की तरकीबें सोचते, तरकीबें मीन्स सोल्यूशन कर सोचा करते थे। उन दोनों से तो सारे घर की दुश्मनी हो गई थी। लिहाजा दोनों ने मिलकर एक योजना बनाई और अब्बा की खिदमत में एक दरखास्त पेश की कि एक दिन उन्हें बड़ों के सारे अधिकार दे दिए जाएं और सब बड़े छोटे बन जाएं।
तो वो दोनों क्या करते थे, वो बैठ के घंटों बात, घंटों यही सोचते थे कि ऐसा कैसे हो जाए कि जो हमारी पाबंदियाँ हैं वो सारी ख़त्म हो जाएं, हम भी अपनी मर्ज़ी करें। तो उन्होंने क्या किया, अपने अब्बा के पास गए एक दिन और उनको बोला जाकर कि हमें सारे बड़ों वाले अधिकार दे दो और बड़े जो हैं वो छोटे बन जाएं। मीन्स कि जो बड़े हैं वो छोटों की तरह एक्ट करेंगे और जो बड़े छोटे हैं वो बड़ों की तरह एक्ट करेंगे। तो अब्बा क्या कहते हैं, कोई ज़रूरत नहीं है उद्यम मचाने की। अम्मी ने अपनी आदत के अनुसार डांट पिलाई, लेकिन अब्बा जाने किस मूड में थे ना कि ना सिर्फ मान गए बल्कि ये इकरार भी कर बैठे कि कल दोनों की को हर किस्म के अधिकार मिल जाएंगे। तो जैसे ही बच्चों दोनों ने अपने अब्बा से बात की तो अम्मी उनकी ने डांट दिया कि नहीं, ऐसा कुछ नहीं होगा। लेकिन उनके अब्बा उनकी बात मान गए और साथ में ही कहा कि कल से उनको सारे अधिकार मिल जाएंगे। अभी सुबह होने में कई घंटे थे कि आरिफ ने अम्मी को झंझोड़ डाला। तो जैसे कि बच्चों अगली सवेर होती है तो अभी क्या है उनके पास, उनके पास सारे राइट्स हैं दोनों लड़कों के पास। तो आरिफ क्या करता है, अपनी अम्मी के पास जाता है और उनको झंझोड़ कर कहता है, अम्मी जल्दी उठिए, नाश्ता तैयार कीजिए। अम्मी ने चाहा एक जापर रसीद रसीद करके सो रहे हैं, मगर याद आया कि आज तो उन्हें सारे अधिकार छीने जा चुके हैं। तो जैसे ही आरिफ ने मम्मी अपनी को उठाया तो उसकी मम्मी को गुस्सा आया, तो उनका मन किया कि उसको एक थप्पड़ लगा दे, लेकिन बाद में उसकी अम्मी को याद आया कि आज के दिन ये अधिकार इनके पास है। फिर दादी ने सुबह की नमाज़ पढ़ने के बाद दवाइयाँ खाना और बादाम का हरीरा पीना शुरू किया। तो आरिफ ने उन्हें रोका, तौबा है दादी, कितना हरीरा पिएंगी आप, पेट फट जाएगा। और दादी ने हाथ उठाया मारने के लिए। तो फिर क्या हुआ, फिर उसकी दादी जो थी वो नमाज़ पढ़ने के बाद उन्होंने दवाइयाँ खाई और बादाम का हरीरा पीना शुरू कर दिया। बादाम का हरीरा मीन्स बादाम का एक शरबत ही होता है। तो आरिफ ने टोका उनको, जैसे पहले बड़े टोकते थे ना बच्चों को, तो वैसे ही आरिफ ने टोका अपनी दादी को कि दादी आप कितना हरीरा और पिएंगे, आपका पेट जो है फट जाएगा। तो दादी को भी गुस्सा आया, उन्होंने भी हाथ उठाया उसको मारने के लिए। नाश्ता मेज़ पर आया, नाश्ता मीन्स ब्रेकफास्ट। तो आरिफ ने खान सामा से कहा, अंडे और मक्खन वगैरह हमारे नाश सामने रखो, दलिया और दूध बिस्किट इन सबको दे दो। आपा ने कहर भरी नज़रों से उन्हें घूरा, मगर बेबस थी क्योंकि रोज़ की तरह आज वह तरमाल अपने लिए नहीं रख सकती थी। तरमाल क्या होता है? तरमाल वो होता है जैसे मिठाइयाँ हो गई, फ्राइड चीज़ें हो गई, है ना, तो उसको बोलते हैं तरमाल, खीर, पूड़े, ठीक है।
सब खाने बैठे तो सलीम ने अम्मी को टोका, अम्मी ज़रा अपने दांत देखिए, पान खाने से कितने गंदे हो गए हैं। तो अभी क्या है, रोकने टोकने का जो सिलसिला है वो ऐसे ही चला जा रहा है। अपनी अम फिर सलीम ने टोक दिया अपनी अम्मू को, अम्मी को कि आपके दांत बहुत गंदे हैं, आपने पान खाया है तो बहुत गंदे हो गए हैं दांत। तो उनकी अम्मा क्या कहती है, मैं तो दांत मांज चुकी हूँ, मांज मीन्स साफ कर चुकी हूँ। अम्मी ने टालना चाहा, नहीं चलिए उठिए। अम्मी निवाला तोड़ चुकी थी। निवाला मीन्स ग्राही जिसको जिसको हम बोल सकते हैं, बुरकी बोल सकते हैं। अम्मी निवाला तोड़ चुकी थी, मगर सलीम ने ज़बरदस्ती कंधा पकड़कर उन्हें उठा दिया। क्यों उठाया? क्योंकि उन्होंने दांत साफ नहीं किए थे, तो वो बोल रहे थे जाकर पहले अपने दांत साफ करके आइए। अम्मी को गुसलखाने में जाते देखकर सब हंस पड़े। गुसलखाना मीन्स बाथरूम। जैसे रोज़ सलीम को ज़बरदस्ती भगा के हंसते थे। फिर वह अब्बा की तरफ मुड़ा, ज़रा अब्बा की गत देखिए। गत मीन्स उनकी हालत, ठीक है ना। बड़े बाल बड़े हुए, शेव नहीं की, कल कपड़े पहने थे और आज इतने मैले कर डाले। मैले मीन्स गंदे। आखिर अब्बा के लिए कितने कपड़े बनाए जाएंगे? तो फिर वो अम्मी को भेजा उन्होंने पहले बाथरूम में ब्रश करने के लिए, फिर वो अब्बा के पास आ गए। तो अब्बा को बोलने शुरू हो गए कि आपके बाल बड़े हुए हैं, आपने शेव नहीं की है, कल के गंदे कपड़े डाले हुए हैं, है ना। तो अब अब्बा को टोकना शुरू कर दिया उन्होंने। ये सुनकर अब्बा का हंसते हंसते बुरा हाल हो गया। आज वह दोनों कैसी सही नकल उतार रहे थे सबकी। मगर फिर अपने कपड़े देखकर वह चुपचाप शर्मिंदा हो गए। तो बच्चों ऐसे ही डेली उनके जो पेरेंट्स हैं, उनकी आपा, अम्मा, अप्पा, दादी उसको टो, उनको टोकते थे, लेकिन आज क्या हो रहा था, वो उल्टा सबको ही टोक रहे थे। थोड़ी देर बाद जब अम्मा अपने अब्बा अपने दोस्तों के बीच बैठे अपनी नई गज़ल लहक लहक कर सुना रहे थे, तो आरिफ फिर चिल्लाने लगा, बस कीजिए अब्बा, फ़ौरन ऑफिस जाइए, दस बज गए हैं। चू चू चोप, अब्बा डांटते डांटते रुक गए। बेबसी से गज़ल की अधूरी पंक्तियाँ, पंक्तियाँ पंक्ति मीन्स लाइनें, दांतों में दबाए पांव पटकते आरिफ के साथ हो लिए। रजिया जरा मुझे पाँच रुपये तो देना, अब्बा दफ्तर जाने को तैयार होकर बोले। पाँच रुपये का क्या होगा, कार में पेट्रोल तो है। आरिफ ने तुनकर अब्बा जान की नकल उतारी। जैसा अब्बा कहते थे, इकतीस का क्या करोगे, जेब खर्च तो ले चुके हो। थोड़ी देर बाद खान सामा आया। बेगम साहब आज क्या पकेगा? खान सामा मीन्स घर का नौकर। आलू, गोश्त, कबाब, मिर्च का सालन, अम्मी ने अपनी आदत के अनुसार कहना शुरू किया। नहीं, आज ये चीज़ें नहीं पकेंगी। सलीम ने किताब रखकर अम्मी की नकल उतारी। आज गुलाब जामुन, गाजर का हलवा और मीठे चावल पकाओ। लेकिन मिठाई से रोटी कैसी आ, कैसे खाई जाएगी? अम्मी किसी तरह सब्र ना कर सकी।
जैसे हर रोज़ सिर्फ मिर्च के सालन से खाते हैं, दोनों ने एक साथ कहा। दूसरी तरफ दादी दादी किसी से तू तू मैं मैं किए जा रही थी। तो बच्चों, जैसे ही उनके घर के नौकर ने पूछा उनकी अम्मी को कि आज खाने में क्या बनेगा, तो उनकी अम्मी ने तो वैसे ही जो डेली बनता है बोला, आलू, गोश्त, कबाब, मिर्च का सालन। तो उन बच्चों ने बोला कि आज ये चीज़ें नहीं बनेगी, आज सिर्फ मीठी चीज़ें बनेंगी, जैसे कि गुलाब जामुन, गाजर का हलवा और मीठे चौल। तो उनकी अम्मा ने कहा कि हम इन सबसे मीठी चीज़ों से रोटियां कैसे खाएंगे? तो उन्होंने कहा कि जैसे वो रोज़ मिर्चों की सब्ज़ी के साथ खाते हैं। तो बाद में क्या हुआ कि उनको आवाज़ आई कि दादी किसी के साथ तू तू मैं मैं मीन्स कि किसी के साथ झगड़ा कर रही है। ओफो, दादी तो शोर के मारे दिमाग पिघलाए दे रही है, आरिफ ने दादी की तरफ दोनों हाथों से सिर थाम कर कहा। इतना सुनते ही दादी ने चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया कि आज ये लड़के मेरे पीछे पंजे झाड़ के पड़ गए हैं, मगर अब्बा के समझाने पर खून का घूंट पीकर रह गई। तो जैसे ही वो उन्होंने दादी को बोला कि आप तो हमारा दिमाग जो है पिघलाए जा रहे हो इतना शोर डाल डाल कर, तो दादी को बहुत गुस्सा आया, लेकिन वो फिर चुप हो गई क्योंकि उनको याद आया कि आज उनके पास एक दिन की बादशाहत है, मीन्स कि आज उन, उनका ही कहना मानना है एक दिन के लिए। कॉलेज कॉलेज का वक्त हो गया तो भाईजान अपनी सफ़ेद कमीज़ को आरिफ सलीम से बचाते दाल दलान में आए। अम्मी, शाम को मैं देरी देर से आऊँगा, दोस्तों के साथ फिल्म देखने जाना है। खबरदार, आरिफ ने आंखें निकाल कर उन्हें धमकाया, कोई ज़रूरत नहीं फिल्म देखने की, इम्तिहान करीब है, इम्तिहान मीन्स एग्ज़ाम, और हर वक्त सैर सपाटे में गुम रहते हो आप। तो उसके बाद क्या हुआ कि उनका भाई जो था वो कॉलेज के लिए तैयार होके मीन्स की जाने लगा। तो उसने अपनी मम्मी को बोला कि आज मैं लेट आऊँगा, दोस्तों के साथ फ़िल्म देखने जाऊँगा। तो दोनों भाइयों ने क्या बोला, आरिफ और सलीम ने, कि कोई ज़रूरत नहीं है बाहर जाने की, फ़िल्म देखने की, क्योंकि उनके एग्ज़ाम आ, पास में आ चुके हैं। पहले तो भाईजान एक करारा हाथ मारने लपके, फिर कुछ सोच समझकर मुस्कुरा पड़े, लेकिन हजूर आली दोस्तों के साथ खाक सार फिल्म देखने की बात पक्की कर चुके हैं, इसलिए इजाज़त देने की मेहरबानी की जाए, उन्होंने हाथ जोड़कर कहा। तो फिर उनके भाईजान ने कहा कि मैं अपने दोस्तों के साथ वचन कर चुका हूँ कि मैं फ़िल्म देखने जाऊँगा, तो इसलिए उनको परमिशन दे दी जाए। बना करे बस, मैंने एक बार कह दिया, इनके उससे लापरवाही से कहा और सोफे पर दर, दराज होकर अखबार देखने लगा। उसी वक्त आपा भी अपने कमरे से निकली, एक निहायत भारी साड़ी के साड़ी में लचकती लटकती बड़े ठाठ से कॉलेज जा रही थी। तो बाद में क्या हो कि उनकी बहन भी कॉलेज जाने के लिए रेडी होके बाहर निकली। उन्होंने क्या डाला हुआ था, बहुत भारी साड़ी डाली हुई थी।
आप सलीम ने बड़े गौर से आपा का मुआयना किया। इतनी भारी साड़ी क्यों पहनी? शाम तक गारत हो जाएगी, इस साड़ी को बदल कर जाइए। आज वह सफ़ेद वॉयल की साड़ी पहनी है। तो सलीम ने अपनी बहन को बोला कि आपने इतनी भारी साड़ी क्यों पहनी हुई है, शाम तक ये ख़राब हो जाएगी, आप जाइए और अपनी साड़ी बदल कर आइए। अच्छा अच्छा, बहुत दे चुके हुक्म। तो उन्होंने कहा कि आप बहुत हुक्म दे चुके हो, आप चिढ़ गई, आपा चिढ़ गई। आपा मीन्स उसकी बहन। हमारे कॉलेज में आज फंक्शन है। उन्होंने साड़ी की शिकने दुरुस्त की। शिकने मीन्स साड़ी के जो प्लेट्स डलते हैं ना, उनको बोलते हैं। दुरुस्त मीन्स ठीक। हुआ करे, मैं क्या कह रहा हूँ, सुना नहीं? अपनी इतनी अच्छी नकल देखकर आपा शर्मिंदा हो गई। बिल्कुल इसी तरह वो वह आरिफ और सलीम से उनकी मनपसंद कमीज उतरवाकर निहायत बेकार कपड़े पहनने का हुक्म लगाया करती थी। दूसरी सुबह हुई, सलीम की आंखें खुली तो आपा नाश्ते में नाश्ते की मेज़ सजाए उन दोनों के उठने का इंतज़ार कर रही थी। अम्मी खान सामा को हुक्म दे रही थी कि हर खाने के साथ एक मीठी चीज़ ज़रूर पकाया करो। अंदर आरिफ के गाने के साथ भाईजान मेज़ का तबला बजा रहे थे और अब्बा सलीम से कह रहे थे, स्कूल जाते वक्त एक चवन्नी जेब में डाल दिया करो, क्या हर्ज है। तो बच्चों क्या हुआ, अगली सुबह दोनों ने देखा कि सारे जो घर के लोग हैं वो बदल गए हैं। जैसे कि आपा ने जो है उनके उनको नहीं उठाया, वो खुद ही उठे। और अम्मी ने क्या बोला खानसामा को कि खाने में एक मीठी चीज़ ज़रूर पकेगी। और अब्बा ने भी कहा कि इनकी जेब में डेली एक चवन्नी ज़रूर डाला करें। तो बच्चों आपको कैसी लगी स्टोरी? आप मुझे ये भी बताइए कि आपकी अम्मी अब्बू जो हैं, आपके मम्मा पापा जो हैं, आपके भाई बहन आपके ऊपर भी पाबंदियाँ लगाते हैं और कौन कौन सी पाबंदियाँ लगाते हैं। मेरी वीडियो वीडियो को देखने के लिए thank you और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।